हेलो दोस्तों, UPSC हिंदी के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। इस क्लास के माध्यम से यूपी RO/ARO 2016 में जो प्री एग्ज़ाम हुआ था उसके प्रश्नों को यहाँ डिस्कस कराया जा रहा है। इसके पहले इसकी तीन क्लासेस हो चुकी है। आज की क्लास में हम आगे के प्रश्नों को यहाँ कवर करेंगे। देखेंगे आज की क्लास में कुछ मैथ्स और रीजनिंग के भी प्रश्न होंगे जिनको हम स्किप करेंगे और इस क्लास के माध्यम से हम केवल जीएस के प्रश्नों को यहाँ कवर करेंगे। तो आज का अगला प्रश्न जो है उसको देख लेते हैं। आज का अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थीं? देखेंगे ऑप्शन, तो ऑप्शन ए है श्रीमती राजेंद्र कुमारी वाजपेयी, बी है श्रीमती सुचेता कृपलानी, सी है सुश्री मायावती और डी है श्रीमती सरोजनी नायडू। प्रश्न कह रहा है उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो ऑप्शन इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी जी थी। यहाँ हम उनकी पिक्चर यहाँ देख सकते हैं। देखेंगे सुचेता कृपलानी जो है वो यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश की प्रथम जो है कि मुख्यमंत्री थी तथा वो किसी राज्य की प्रथम चुने जाने वाली मुख्यमंत्री थी, यानी वो ऐसी प्रथम मुख्यमंत्री थी जो किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री चुनी गई थी। देखेंगे 1946 में, तो 1946 में जो है संविधान सभा की सदस्य चुनी गई थी, संविधान सभा की सदस्य वो चुनी गई थी। वहीं नोआखली दंगे जो कि 1946 में ही हुए थे उसमें जो है कि महात्मा गांधी का उन्होंने साथ भी दिया था। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अन्य ऑप्शन को देखें तो राजेंद्र कुमारी वाजपेयी को देखें तो यह जो है कि पांडिचेरी की राज्यपाल रही हैं, ये पांडिचेरी की राज्यपाल रही हैं। बाकी हम सुश्री मायावती को देखें तो यह जो है कि भारतीय राजनीतिज्ञ हैं और मुख्यमंत्री के रूप में चार अलग-अलग कार्यकालों में इन्होंने सेवा दी है। इन्होंने चार अलग-अलग कार्यकाल में सेवा दी है। वहीं हम देखें डी श्रीमती सरोजनी नायडू को, तो इन्हें जो है कि नाइटिंगल ऑफ इंडिया कहा जाता है, नाइटिंगल ऑफ इंडिया इन्हें कहा जाता है। तथा ऐसी ये पहली भारतीय महिला थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी तथा यह किसी प्रदेश की जो है कि गवर्नर बनने वाली भी प्रथम महिला थी। देखेंगे सरोजनी नायडू को तो ये संयुक्त प्रांत यानी वर्तमान जो उत्तर प्रदेश है उसकी पहली महिला राज्यपाल थी, पहली महिला राज्यपाल थी।
वहीं अगर हम देखें श्रीमती सरोजनी नायडू को, तो ये 1925 में कांग्रेस का जो कानपुर अधिवेशन हुआ था, 1925 में कांग्रेस का जो कानपुर अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्ष रही थी। और देखेंगे एनी बेसेंट के बाद कांग्रेस की दूसरी महिला अध्यक्ष श्रीमती सरोजनी सरोजनी नायडू ही रही थी। तो अगर प्रश्न ये कहे कि कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी, तो वो एनी बेसेंट थी। कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला, तो देखेंगे यह जो है कि एनी बेसेंट थी, जो कि 1917 में कोलकाता कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन की अध्यक्षा चुनी गई थी। और प्रश्न अगर ये कहें कि कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी, तो ये श्रीमती सरोजनी नायडू थी। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। देखेंगे इसमें एक तरफ जो है स्थान के नाम लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ इससे संबंधित उत्पाद के नाम लिखे हुए हैं। प्रश्न ये कह रहा है कि इनमें से कौन से उत्पादों से स्थान से उनके उत्पाद सही सुमेलित नहीं है। इसमें देख लेते हैं, ए है लखीमपुर खीरी, यह जो है कि नक्काशीदार काष्ठ शिल्प यहाँ के उत्पाद है। बी है खुर्जा, यानी ये मृत्तिका शिल्प से संबंधित है। सी है मेरठ, यह खेलकूद के सामान से संबंधित है। और डी है जलेसर, जो कि ढलवीर घंटियों से संबंधित है। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी लखीमपुर खीरी जो है वो नक्काशीदार काष्ठ शिल्प से संबंधित नहीं है। देख लेंगे नक्काशीदार काष्ठ शिल्प जो है ये कहाँ के उत्पाद हैं, तो देख लेंगे मैनपुरी सहारनपुर, मैनपुरी सहारनपुर, बिजनौर, मिर्ज़ापुर आदि जो हैं ये नक्काशीदार काष्ठ शिल्प के लिए विख्यात हैं। यहाँ हम देख सकते हैं ये जो है कि नक्काशीदार काष्ठ शिल्प की ये मूर्ति जो है ये बनाई गई है। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि लखीमपुर खीरी से खीरी जो है वो नक्काशीदार काष्ठ शिल्प के लिए प्रसिद्ध नहीं है। बाकी हम देखें लखीमपुर खीरी को, तो यह जो है कि चीनी उत्पाद का क्षेत्र है। देखेंगे ये चीनी उत्पाद का क्षेत्र है। बाकी अन्य ऑप्शन देखें खुर्जा, तो खुर्जा जो है वो यूपी में है। ये मृत्तिका शिल्प यानी कि मिट्टी से बने बर्तन या मिट्टी से बने शिल्प के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ हम इसको देख सकते हैं, मिट्टी के खिलौने बने हुए हैं। सी है मेरठ, तो मेरठ जो है ये खेलकूद के सामान के लिए प्रसिद्ध है। और डी है जलेसर, जो कि ढलवीर घंटियों के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार हम देखेंगे बी, सी और डी ये तीनों सही सुमेलित हैं। और वहीं ऑप्शन ए को देखें लखीमपुर खीरी, तो नक्काशीदार काष्ठ शिल्प से ये संबंधित नहीं है और इसलिए इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। अगर हम देखें यूपी का कोई भी एग्ज़ाम हो तो यूपी स्पेशल से जो है कि मेले उन त्योहारों से क्वेश्चन हमेशा बनते हैं और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है बटेश्वर, ऑप्शन बी है कन्नौज, ऑप्शन सी है गोवर्धन और ऑप्शन डी है सरधना। देख लेंगे इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि गोवर्धन। देखें अगर मुड़िया पूर्णिमा मेला को, तो यह जो है कि प्रतिवर्ष जो है आषाढ़ के माह में पूर्णिमा को गोवर्धन मथुरा वृंदावन में आयोजित किया जाता है। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अन्य ऑप्शन इसमें हम देख लेते हैं, तो देख लेंगे इसमें बटेश्वर को, तो बटेश्वर जो है वो आगरा से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर है तथा यहाँ जो है अक्टूबर नवंबर के महीने में एक बहुत बड़ा पशु मेले का आयोजन यहाँ किया जाता है। वहीं अगर हम देखें सरधना को, तो यह जो है कि यूपी के मेरठ में स्थित है। देखेंगे यूपी के मेरठ में ये स्थित है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन गोवर्धन में किया जाता है। यहाँ हम देख लेते हैं कुछ लिस्ट जो है यहाँ दी हुई है। यहाँ एक तरफ जो है उत्सव और मेले के नाम लिखे गए हैं और दूसरी तरफ इनसे संबंधित स्थान के नाम लिखे गए हैं। यहाँ हम देख लेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले और उत्सव इसमें लिखे गए हैं। जैसे देख सकते हैं कुंभ मेला प्रयाग, बटेश्वर मेला आगरा, गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़। इस प्रकार जो है एक तरफ उत्सव या मेले के नाम और दूसरी तरफ स्थान जहाँ ये लगाए जाते हैं उनके नाम यहाँ हम देख सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए। अब हम यहाँ देख सकते हैं सूची एक जिसमें जो है कि जिला के नाम दिए हुए हैं और सूची दो में उन जिलों से संबंधित उत्पाद के नाम दिए हुए हैं। उनको जो है कि सूची दो को, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सबसे पहले हम इसमें देख लेते हैं ए, ए है अलीगढ़, बी है फिरोजाबाद, सी है मुरादाबाद और डी है टांडा।
ऑप्शन इसमें देख लें तो ऑप्शन इसमें आ, सही कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर देख लेंगे, ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा। सबसे पहले हम अड़ी अलीगढ़ को देखें तो अलीगढ़ जो है वो तालों के लिए प्रसिद्ध है, अलीगढ़ के ताले बहुत प्रसिद्ध हैं। दूसरा अगर हम देखें फिरोज़ाबाद को तो ये शीशे के उत्पाद यानी कि चूड़ियों के लिए ये बहुत प्रसिद्ध है, यानी बी का हो जाएगा चार। वहीं अगर हम मुरादाबाद को देखें तो मुरादाबाद जो है वो पीतल के बर्तन यहाँ के प्रसिद्ध हैं और टांडा जो है यह जो है कि विद्युत करघा उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार ऑप्शन इसका कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ इसमें हम देखेंगे, एक तरफ जो है कि पक्षी विहार दिए का नाम दिया हुआ है और दूसरी तरफ उससे संबंधित स्थान का नाम दिया हुआ है। प्रश्न कह रहा है कि कौन सा अभ्यारण्य सही सुमेलित नहीं है। देखेंगे समसपुर यह रायबरेली से संबंधित है, नवाबगंज पक्षी विहार इलाहाबाद में है, वहीं अगर बखीरा को देखें संत कबीर नगर में है और डी है संडी या हरदोई में है। तो अब इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगर हम देखें नवाबगंज नवाबगंज पक्षी विहार अभ्यारण्य को तो यह जो है कि इलाहाबाद में स्थित ना होकर के यह जो है कि उन्नाव जिले में स्थित है। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे नवाबगंज को तो यह जो है कि यूपी का प्रथम पक्षी विहार है, यह है यूपी का प्रथम पक्षी विहार है। देख लेंगे अन्य ऑप्शन को तो समसपुर पक्षी विहार जो है वो रायबरेली में है, बखीरा पक्षी विहार संत कबीर नगर और संडी पक्षी विहार ये जो है कि हरदोई में स्थित है। यहाँ हम देख लेते हैं। तो अभी देखिए वर्तमान में तो यूपी में जो है कुल कितने पक्षी विहार हैं, कुल तेरह पक्षी विहार अभी उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। और पूरे भारत में पक्षी विहारों की संख्या कितनी है, बहत्तर लगभग पक्षी विहार पूरे भारत में स्थित हैं। यहाँ हम इसको देख सकते हैं, यहाँ देख लेंगे। यहाँ जो है कि उत्तर प्रदेश के प्रमुख वन्यजीव विहारों के नाम यहाँ दिए हुए हैं तथा यहाँ कुछ जो है कि प्रमुख वन्यजीव विहार तथा यहाँ जो है उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख पक्षी विहार के नाम दिए हुए हैं। देख सकते हैं नवाबगंज पक्षी विहार, समसपुर, लाख पटना पक्षी विहार, पार्वती आरंग पक्षी विहार, यहाँ जो है कि नाम दिए हुए हैं। आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखेंगे इनसे संबंधित स्थानों के नाम भी दिए हुए हैं, इनका क्षेत्रफल कितना है तथा इसकी स्थापना किस वर्ष में की गई थी, ये सभी जो है इसमें लिखा गया है। तो आप इसको यहाँ देख सकते हैं। अगला ऑप्शन देख लेते हैं, अगला जो प्रश्न है उसको देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस मंडल में प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया? अब हम इसमें देखेंगे ऑप्शन, तो ऑप्शन ए है इलाहाबाद, ऑप्शन बी है अलीगढ़, ऑप्शन सी है आगरा और ऑप्शन डी है वाराणसी। देखेंगे आ, समाजवादी अभिनव विद्यालय को, तो यह जो है कि सर्वप्रथम कि, किस मंडल में, उत्तर प्रदेश के किस मंडल में खोला गया? तो ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ देखेंगे तो देखेंगे यहाँ कि इलाहाबाद प्रयागराज मंडल के चाका विकास खंड के दादूपुर गांव में 23 अप्रैल 2016 को जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो थे उस समय अखिलेश यादव, उनके द्वारा उत्तर प्रदेश के पहले समाजवादी अभिनव विद्यालय का उद्घाटन किया गया। तो देख सकते हैं कि पहला जो समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, जो कि प्रश्नकाल में जो है कि मुख्यमंत्री थे, उनके द्वारा जो है कि इलाहाबाद में खोला गया। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ हम देख सकते हैं आ, कि समाजवादी अभिनव विद्यालय क्या है, तो यह जो है कि इसमें कक्षा छः से बारह तक जो है कि इसमें पढ़ाई कराई जाएगी तथा यह विद्यालय जो है सीबीएसई बोर्ड से संबंध होंगे। इसमें जो है कि जो सक्षम नहीं है पढ़ाई करने में, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर बच्चे हैं वो इसमें पढ़ाई कर सकते हैं और जिस इसमें जो है कि कम खर्च में वो यहाँ पढ़ाई कर सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इसमें हम जो है कि रीजनिंग और मैथ्स के प्रश्नों को इसमें स्किप करते हुए चलेंगे और आगे हम फिर जीएस के प्रश्नों पर देखेंगे। तो अगला हम जीएस का प्रश्न इसमें देखेंगे। प्रश्न है, आ, देख लेंगे यहाँ। प्रश्न है कि 29 अगस्त 2016 को LEMOA किन दो देशों के मध्य हस्ताक्षरित हुआ था? देखेंगे LEMOA किन दो देशों के मध्य हस्ताक्षरित हुआ था और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। देखेंगे ये जो है कि प्रश्नकाल में ये करंट का प्रश्न है जिसका वर्तमान में कोई मतलब नहीं है, फिर भी हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। ऑप्शन इसमें देख लेंगे। ऑप्शन है भारत व यूएसए, बी है भारत व फ्रांस, सी है भारत व इजराइल और डी है भारत व रूस। अब इसमें देख लेंगे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। 2019 को देखेंगे 26 फरवरी 2019 को मिराज 2000, मिराज 2000 द्वारा जो है कि जैश ए मोहम्मद के कैंपों पर हमला किया गया था। तो सर्जिकल स्ट्राइक देखेंगे तो ये 29 सितंबर 2016 को भारतीय सेना द्वारा पीओके के विरुद्ध किया गया था। तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि संघ वित्त मंत्री अरुण जेटली ने अक्टूबर 2016 में यह घोषित किया कि आय घोषणा योजना यानी आईडीएस 2016 के अंतर्गत 30 सितंबर 2016 तक घोषित काला धन है लगभग। तो देख लेंगे इसमें जो है कि काला धन लगभग कितना है। देखेंगे ये भी जो है कि करंट का ही क्वेश्चन है जो कि 2016 में पूछा गया था। और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन, तो ऑप्शन है उनतीस हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़, बी है पचपन हज़ार दो सौ पचास करोड़, सी है चौंसठ हज़ार दो सौ पचहत्तर करोड़ और डी है पैंसठ हज़ार दो सौ पचास करोड़। और इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि पैंसठ हज़ार दो सौ पचास करोड़। देखेंगे केंद्रीय मंत्री जो अरुण जेटली थे अक्टूबर 2016 में यह घोषित किया था उन्होंने कि आय घोषणा योजना 2016 के अंतर्गत जो है 30 सितंबर 2016 तक घोषित काला धन लगभग पचहत्तर हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए था। तो इस प्रकार इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना की गई थी? तो देखेंगे भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई थी और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन है 1975, ऑप्शन बी है 1965, ऑप्शन सी है 1985 और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ पंचानवे। देखेंगे ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि 1975 में। देख लेंगे यूपी के संस्कृति विभाग द्वारा जो है 1975 में भारतेंदु नाट्य केंद्र की स्थापना की गई थी। देखेंगे 1975 में जो है कि भारतेंदु नाट्य केंद्र की स्थापना की गई थी। और वहीं हम देखें 1981 में, तो 1981 में जो है इसका नाम परिवर्तन कर दिया गया था भारतेंदु नाट्य केंद्र का नाम परिवर्तन करके भारतेंदु नाट्य अकादमी कर दिया गया था। तो और इसकी स्थापना देखें, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो है कि 2 जुलाई 1975 को इसकी स्थापना की गई थी। और इसकी स्थापना कहाँ की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है कि वो लखनऊ में की गई थी। तो देखेंगे यूपी उत्तर प्रदेश विशेष जो है यूपी स्पेशल में ये प्रश्न जो है कि पूछा जा सकता है कि भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना जो है कि कब हुई थी। तो इसकी स्थापना जो है 1975 में हुई थी भारतेंदु नाट्य केंद्र के नाम से, और इसे जो है कि 1981 में इस नाम को परिवर्तित करके जो है कि भारतेंदु नाट्य अकादमी कर दिया गया था। अगर देखें इसकी स्थापना तो 2 जुलाई 1975 को की गई थी तथा यह जो है कि लखनऊ में इसकी स्थापना की गई थी। देखेंगे यह जो है कि लखनऊ में यूपी सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस स्थान को सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है? तो देखेंगे सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए किसे जाना जाता है? तो ऑप्शन इसमें देख लेंगे। ऑप्शन है आगरा, बी है लखनऊ, सी है इटावा और डी है वाराणसी। ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इटावा। अब हम इसमें देखेंगे देखेंगे सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना का संबंध जो है वो इटावा से है और इटावा यूपी में स्थित है। और इस घरानों के कलाकारों में बुद्धा दिव्य मुखर्जी, निशात खान और सुजान सुजात खान, ये तीन जो है इसमें प्रमुख हैं। तो इस प्रकार इसमें देख लेंगे, ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी थी? देखेंगे शंभू महाराज को किसके द्वारा जो है कि हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी गई थी। और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन ए है नत्थू खान, ऑप्शन बी है रहीमुद्दीन खान, ऑप्शन सी है सुजान खान और ऑप्शन डी है अब्दुल करीम खान। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि रहीमुद्दीन खान। देखेंगे शंभू महाराज ने जो है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा जो है वो रहीमुद्दीन खान से ग्रहण की थी। अगर हम देखें शंभू महाराज को तो यह जो है कि लखनऊ घराने के कथक नृत्य कलाकार थे। देखेंगे यह जो है कि लखनऊ घराने से संबंधित है। प्रश्न ये भी बन के आता है कि ये प्रश्न ऐसे भी बन जाएगा कि शंभू महाराज जो है कि वो किस घराने से संबंधित हैं, तो देखेंगे ये लखनऊ घराने से संबंधित हैं तथा ये जो है कि कथक नृत्य के कलाकार थे। देखेंगे नृत्य नृत्य क्षेत्र में योगदान के लिए इन्हें जो है कि नृत्य सम्राट की उपाधि भी दी गई थी तथा 1956 में इनको पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया था। अब हम देखें अन्य ऑप्शन को, तो वहीं हम इसमें हम देख लेते हैं नत्थू खान को। तो नत्थू खान जो है ये पास, आ, पाकिस्तानी सारंगी वादक हैं, पाकिस्तानी सारंगी वादक थे। और देखें अब्दुल करीम खान को, तो ये भारतीय शास्त्रीय गायक थे, शास्त्रीय गायक थे। तो इस प्रकार ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है संजय कुमार, ऑप्शन बी है मनोज कुमार पांडे, ऑप्शन सी है नीरज कुमार सिंह और ऑप्शन डी है योगेंद्र सिंह यादव। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि नीरज कुमार यादव। देखेंगे प्रश्न कह रहा है कि कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है। अब हम इसमें देख लेते हैं परमवीर चक्र को, तो भारत का सर्वोच्च सैन्य सम्मान जो है वो परमवीर चक्र है और इसको जो है इसको जो है कि मनोज कुमार पांडे, संजय कुमार तथा योगेंद्र सिंह यादव को 1999 में ये प्रदान किया गया था। और यह जो है कि नीरज कुमार सिंह का इसमें नाम नहीं था। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसकी सही, इसका जो है कि सही उत्तर हो जाएगा। अगर हम देखें परमवीर चक्र की स्थापना, तो परमवीर चक्र की स्थापना जो है कि 26 जनवरी 1950 को की गई थी। अगर हम देखें तो हमारे देश में 21 परमवीर चक्र विजेता हैं, 21 जो है परमवीर चक्र विजेता हैं और यह सम्मान अधिकतर जो है कि मरणोपरांत दिया जाता है। और यह सम्मान किसके लिए दिया जाता है? तो भारत का सर्वोच्च सैन्य सम्मान जो है परमवीर चक्र को माना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। इसमें हम देख लेते हैं सूची एक को, तो इसमें जो है कि प्रमुख संस्थानों के नाम दिए हुए हैं और दूसरी तरफ जो है ये कहाँ स्थित हैं इनके नाम, स्थानों के नाम दिए हुए हैं। अब इनको जो है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सबसे पहले हम ए को देख लेते हैं। ए है राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान अभियांत्रिकी, बी है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, सी है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान और डी है केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान।
अब इसमें देख लेंगे सबसे पहले ए को और ऑप्शन इसमें देख लेंगे कि ऑप्शन इसमें कौन सा सही हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान अभियांत्रिकी, तो ये कहाँ स्थित है? ये हो जाएगा नागपुर में, ये नागपुर में स्थित है। बी हम इसमें देख लेंगे केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, तो यह जो है कि मैसूर में स्थित है। सी अगर हम देखें केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, तो ये बहुत ही आसान है, ये कहाँ स्थित है? केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान ये शिमला में स्थित है। और डी हम देखेंगे केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान, तो ये राजमुंद्री में, राजामुंद्री में स्थित है। और इसमें ऑप्शन इस प्रकार कौन सा सही हो जाएगा, यानी ए का दो बी का चार, तो देखेंगे ए का दो बी का चार, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ देख लेंगे ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए का दो बी का चार सी का तीन और डी का एक। तो इस प्रकार ऑप्शन बी जो हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने पॉलिटिक्स इन इंडिया नामक पुस्तक लिखी थी? तो देखेंगे एग्ज़ाम में जो है कि पुस्तक और लेखक से जो है हर साल जो है कि एक प्रश्न रहता है। और इसमें देखेंगे पॉलिटिक्स इन इंडिया जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है रजनी कोठारी, ऑप्शन बी है M N Srinivas, option C है आशीष नंदी और ऑप्शन डी है डी एल सेठ। और देख लेंगे ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी पॉलिटिक्स इन इंडिया जो पुस्तक है वो रजनी कोठारी के द्वारा लिखी गई है। और रजनी कोठारी जो है वो राजनीति विज्ञान के लेखक रहे हैं। देखेंगे आ, इनके द्वारा जो है कि उन्नीस में विकासशील सामाजिक अध्ययन पीठ की स्थापना की गई है। देखेंगे विकासशील सामाजिक अध्ययन पीठ की स्थापना की गई है। वहीं जो है कि 1980 में इनके द्वारा जो है कि लोकायन नामक संस्था की स्थापना भी की गई। लोकायन नामक संस्था की स्थापना भी रजनी कोठारी के द्वारा की गई और इनकी पहली पुस्तक जो है वो द पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया थी। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। एक चीज़ और ध्यान देंगे, UPSC हिंदी द्वारा RO/ARO के लिए बैच स्टार्ट किया गया है, जिसमें जो है कि कुल 120 घंटे की क्लासेस होंगी और इसमें जो है कि RO/ARO के संपूर्ण सिलेबस को इसमें कवर कराया गया है। अगर आप लोग को ये जो है कि बैच ज्वाइन करना है तो आप लोग इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और इस बैच के बारे में जानकारी ले सकते हैं। देखेंगे number nine five one nine seven eight zero zero seven eight, आप लोग इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और इस बैच से संबंधित जानकारी ले सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है। और देखेंगे ए विलायत खान, बी है अल्लाह रखा, सी है हरिप्रसाद चौरसिया और डी है अमजद अली खान। अब हम इसमें देख लेंगे कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी अमजद अली खान जो है ये पखावज से संबंधित नहीं है, बल्कि पखावज वादक ये ना होकर के यह जो है कि सरोद वादक हैं। अमजद अली खान को देखें तो यह जो है कि सरोद वादक है, ना कि पखावज वादक। और देख लेंगे उन्नीस सौ चौरानवे में जो है भारतीय जो भारत सरकार है उनके द्वारा जो है कि कला में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित भी किया गया है। देख लेंगे उन्नीस सौ चौरानवे में कला के क्षेत्र में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित पद्म विभूषण से सम्मानित भी किया गया है। तो इस प्रकार देखेंगे सुमेलित नहीं है तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अन्य ऑप्शन को देख लेंगे तो अन्य ऑप्शन है विलायत खान जो कि एक सितार वादक है, ये सही है। बी है उस्ताद अल्लाह रखा, यह जो है कि तबला वादक थे तथा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में ये विशिष्ट स्थान रखते थे, तो ये भी सही है। सी इसमें हरिप्रसाद चौरसिया है, यह जो है कि बांसुरी वादक थे तथा इनको भी पद्म भूषण व पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो इस प्रकार ऑप्शन इसमें जो सही सुमेलित हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन लोक संस्कृति को स्पष्ट करता है। और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन है अधिक सभ्य लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी, बी है नगरीय लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी, सी है सामान्य लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी और डी है आधुनिक समाज के लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी सामान्य लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी। प्रश्न कह रहा है कौन लोक संस्कृति को लोक संस्कृति को स्पष्ट करता है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे किसी क्षेत्र विशेष में निवास करने वाले सामान्य लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी, यानी कि इसमें हम देख लेंगे, इसमें हम धर्म को रख सकते हैं, त्योहार, जो रीति रिवाज हैं, ये सभी जो है कि सांस्कृतिक परिपाटी के अंतर्गत आते हैं। इनको जो है कि लोक संस्कृति कहा जाता है। अगर हम देखें तो लोक संस्कृति जो है वो किसी एक क्षेत्र को अन्य क्षेत्रों से अलग करती है, यानी हम एक क्षेत्र विशेष की देखेंगे एक अलग संस्कृति होती है तथा यह जो है विभिन्न संस्कृतियों में जो है कि एक विशिष्ट स्थान रखती है। तो इस प्रकार देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन लोक संस्कृति को स्पष्ट करता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी सामान्य लोगों की सांस्कृतिक परिपाटी, यानी धर्म, त्योहार, रीति रिवाज जो है वो एक संस्कृति के लोगों का अन्य संस्कृति के लोगों से पृथक होता है। तो इस प्रकार ऑप्शन जो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, और इसमें हम देख लेंगे ए ए है जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो कि मध्य प्रदेश जबलपुर में है। बी है सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ये उत्तर प्रदेश मेरठ में है। सी है इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय, ये राजस्थान में है। और डी है Acharya N G Ranga agriculture university जो कि तेलंगाना में स्थित है। प्रश्न कह रहा है कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं है, तो देख लेंगे इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं होगा, क्योंकि इसमें एक ऑप्शन ना होकर के बल्कि दो दो ऑप्शन जो हैं जो कि सही सुमेलित नहीं है। देख लेंगे इन ऑप्शन, ये ऑप्शन कौन कौन से हैं, तो ये सी हैं और डी, ये दोनों ऑप्शन जो हैं वो सही सुमेलित नहीं है। अगर हम देखें इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय को, तो यह जो है कि रायपुर छत्तीसगढ़ में है, ना कि राजस्थान में, ये रायपुर छत्तीसगढ़ में है। वहीं अगर हम डी देखें Acharya N G Ranga agriculture university को, तो यह तेलंगाना में स्थित ना होकर के आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो इस प्रकार इसमें जो है कि दो दो ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा और इसमें से कोई भी ऑप्शन जो है वो सही नहीं होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि विनिमय साध्य विलेख अधिनियम प्रभावकारी कब हुआ था, यानी किस सन में ये प्रभावकारी हुआ था। और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे, ऑप्शन है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी से, बी है अठारह सौ बयासी से, सी है अठारह सौ तिरासी से और डी है अठारह सौ चौरासी ईस्वी से। अब इसमें देख लेंगे ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी को अगर देखें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी विनिमय साध्य विलेख अधिनियम जो है वो अठारह सौ बयासी ईस्वी से प्रभावकारी हुआ था। यहाँ इसको देख लेंगे, विनिमय साध्य विलेख अधिनियम दिसंबर अठारह सौ इक्यासी में पारित हुआ था, तो पारित अठारह सौ इक्यासी में हुआ था, लेकिन देखेंगे परंतु यह एक मार्च अठारह सौ बयासी को प्रभावी हुआ था। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज की क्लास में इतना ही, आगे के प्रश्न अगली क्लास में डिस्कस होंगे। देखेंगे UPSC hindi द्वारा RO/ARO के लिए जो टेस्ट सीरीज़ है वो जल्द ही स्टार्ट कर दी जाएगी। वहीं अगर हम देखें तो RO/ARO के लिए UPSC हिंदी द्वारा भी बैच स्टार्ट किया गया है, जिनके माध्यम से जो है कि इसके पूरे सिलेबस को यहाँ कवर कराया जा रहा है। अगर आपको वो बैच ज्वाइन करना है तो आप लोग जो है कि इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और नंबर पे इस कॉल करके आप लोग इस बैच के बारे में जानकारी ले सकते हैं। नंबर देख लेंगे nine five one nine seven eight zero zero seven eight. आप लोग इस नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं। Thank you.